अब कुछ खबरें जिलों से। राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन ने पुलिस स्मृति दिवस के अवसर पर रायपुर में आयोजित परेड कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस मौके पर उन्होंने प्रदेशवासियों की ओर से पुलिस के शहीद वीर जवानों को नमन करते हुए शहीद स्मारक में पुष्प चक्र अर्पित कर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि दी। राज्यपाल ने शहीद पुलिस अधिकारियों और जवानों के परिजनों से मुलाकात कर अपनी संवेदना व्यक्त की और उनके साथ सदैव खड़े रहने का विश्वास दिलाया। उन्हें शॉल, श्रीफल और स्मृति चिन्ह भेंट किया। वहीं बलरामपुर जिला मुख्यालय में भी पुलिस स्मृति दिवस समारोह का आयोजन किया गया। इस दौरान जिला पुलिस बल के अधिकारियों के साथ साथ कलेक्टर, जिला पंचायत की सीईओ और डीएफओ भी मौजूद रहे। इस दौरान शहीद जवानों के परिजनों को शॉल श्रीफल भेंट कर उनका सम्मान भी किया गया। कोंडागांव जिले में भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार विधानसभा चुनाव के लिए पिंक बूथ बनाने का काम जारी है। महिला मतदाताओं के लिए बनाए जा रहे इस बूथ में महिला कर्मचारियों की ही तैनाती होगी। इसके लिए महिला कर्मचारियों को विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा। इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में जिला निर्वाचन अधिकारी दीपक सोनी ने पिंक बूथ की अवधारणा और पिंक बूथ के माध्यम से किए जाने वाले कार्यों के विषय में जानकारी दी। विधानसभा चुनाव में सुरक्षा के मद्देनजर रेलवे के द्वारा अपने सभी छोटे और बड़े स्टेशनों में सघन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। असामाजिक तत्वों के द्वारा अवैध हथियार, विस्फोटक पदार्थ, नकदी, शराब, मादक पदार्थ, सराफा आदि की तस्करी या परिवहन को रोकने में ये अभियान महत्वपूर्ण है। चुनाव तक यह अभियान लगातार जारी रहेगा।